Hey guys, uh, welcome to UAV and this is lecture 16 of our quick revision series and today we will discuss the topic pluralist uh, theory of state. तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इसमें जो एक्सपोनेंट्स हैं uh, वो हैं केशी सियाओ, रॉबर्ट दाल और क्रिटिसिज्म में हम देखेंगे सी डब्ल्यू मिल को, ठीक है, इनके व्यूज़ को। तो देखिए जो प्लूरलिस्ट थ्योरी है, जो प्लूरलिस्ट पर्सपेक्टिव है, इसमें हमें दो पर्सपेक्टिव देखने हैं कि एक है नॉर्मेटिव और एक डिस्क्रिप्टिव, ठीक है। नॉर्मेटिव का मतलब होता है कि भाई जो चीज़ें कैसी होनी चाहिए, है ना, how things should be, कि भाई कोई सिस्टम है वो कैसे काम करेगा, है ना, किस तरीके से उसे काम करना चाहिए। तो जैसे हम प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो ऐसे आप समझ सकते हैं एक प्रिस्क्रिप्टिव और एक डिस्क्रिप्टिव। वो तो प्रिस्क्रिप्टिव हो गया हमारा नॉर्मेटिव वाला जो वो है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि जैसे अगर हम एग्जांपल देखें, एक मिनट इसे ग्रीन कर लेते हैं। तो जैसे हम इसे एग्जांपल देखें कि भाई different section of the society जो है उन्हें जो पॉलिटिकल जो पार्टिसिपेशन के लिए अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए, ठीक है। Different section of the society should get opportunity to participate in politics, ठीक है। अब देखिए डिस्क्रिप्टिव में क्या है कि भाई चीज़ें जो है वो कैसी हैं। जैसे हमने जब हम मैक मैकियावेली को पढ़ रहे थे तो हमने देखा उन्होंने बताया कि भाई what ought to be and what is, ठीक है। तो what ought to be वाली चीज़ हो गई ये एंड what is, है ना, what practicality says, तो वो यहाँ पर बात हो रही है कि भाई चीज़ें हैं कैसी, सिस्टम एक्चुअल में वर्क कैसे करता है। तो जैसे यहाँ पर बात हो रही है कि भाई पावर जो है वो एक्सरसाइज एक्चुअल में होती कैसे है, कि जैसे हम बताते हैं कि भाई जो पावरफुल है या जिसके पास पैसा है तो वो एक्चुअल में एक्सरसाइज कर रहा है पावर को, ठीक है। और चीज़ें होनी कैसी चाहिए वो हम बताते हैं कि भाई देखिए चाहे रिच हो चाहे पुअर हो, तो जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो यहाँ पर भी आ, मिलेंगी और यहाँ पर भी मिलेंगी। तो इक्वालिटी की हम बात करते हैं, एक एगैलिटेरियन सोसाइटी के बात करी जाती है यहाँ पर, ठीक है। तो एक नॉर्मेटिव और एक डिस्क्रिप्टिव पर्सपेक्टिव हमने देख लिया यहाँ पर प्लूरलिस्ट थ्योरी में, ठीक है। अब देखिए प्लूरलिस्ट स्टेट में जैसे हमने लास्ट लेक्चर में हमारे डिस्कस किया था थ्योरी ऑफ सोवरेनिटी में, जब हमने डिस्कस किया कि भाई मोनास्टिक थ्योरी है और उसके एंटी में हमारे एक प्लूरलिस्ट थ्योरी है, जिसमें हमने बताया कि एक एक ही जो एसोसिएशन है जैसे कि स्टेट, वो ही सोवराइन नहीं है ना, that is not the single association which is sovereign. तो हम देख रहे हैं कि भाई दूसरे एसोसिएशन भी हैं, तो हम वहीं से ही ये जो पर्सपेक्टिव है वो हम ले रहे हैं। देखिए तो प्लूरलिस्ट स्टेट में जैसे हम कह रहे हैं कि power not in the hand of single institution, तो एक सिंगल इंस्टीट्यूशन के हाथ में जो है वो पावर नहीं है, ठीक है। वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट और एसोसिएशंस भी हैं। तो स्टेट जो है should be impartial. यहाँ पर बात की जा रही है कि भाई स्टेट को क्या है ना इम्पार्शियल होने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि भाई वो एक स्पेसिफिक ग्रुप ग्रुप को या एक स्पेसिफिक कोई एसोसिएशन को फेवर कर रहा है, ठीक है, ऐसा नहीं करना है स्टेट को। ये कह रहे हैं कि देखिए ओनली डेमोक्रेटिक स्टेट, जो डेमोक्रेटिक uh, जो स्टेट्स हैं उनके पास ही कैपेबिलिटी है कि वो uh, मतलब एक प्लूरलिस्ट स्टेट में कन्वर्ट हो पाए। क्योंकि प्लूरलिस्ट स्टेट का मतलब होता है कि भाई जो दूसरे एसोसिएशन है अदर देन स्टेट, चाहे वो वर्कर एसोसिएशन हो, चाहे वो किसी और आ, मतलब एन जी ओज हो सकते हैं या डिफरेंट टाइप के और एसोसिएशन हो सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि यहाँ पर जो आ, मतलब अथॉरिटी है वो आ, या फिर ये कहें कि भाई ये इतने रैशनलाइज हैं कि जो इनके पास पावर है, अथॉरिटी है, उसका वो रैशनल मतलब यूज़ कर पा रहे हैं, यूटिलाइजेशन जो है पावर का वो सही है। तो ठीक है ना, वही कह रहे हैं कि डेमोक्रेटिक स्टेट जो है वहाँ पर जो लोग हैं या फिर वहाँ पर जो एसोसिएशंस हैं वो मतलब केपेबल हैं कि वो प्लूरलिस्ट स्टेट में कन्वर्ट हो सकती है, evolving as a pluralist state, ठीक है। क्योंकि देखिए जैसे हम डेमोक्रेसी में बात करते हैं जब, तो एक इंपॉर्टेंट राइट है right to freedom of association. जब वहाँ पर डेमोक्रेसी में इस राइट की बात हो रही है तो भाई जब एसोसिएशंस हैं तब डिफरेंट काइंड के एसोसिएशन बनेंगे तो इनके पास पावर भी होगी और यहाँ पर ये लोग उसे एक्सरसाइज भी करेंगे, ठीक है ना, उस पावर को। अब देखते हैं प्लूरलिज्म क्या है कि भाई ये अटैक है एक एब्सोल्यूट थ्योरी ऑफ स्टेट। जैसे कि हमने पहले देखा था कि भाई मोनेस्टिक थ्योरी के जो आ, मतलब एक्सपोनेंट हैं जैसे ऑस्टन है या हॉब्स ने जो बात की है एब्सोल्यूट स्टेट की, तो इनके जो है अगेंस्ट में एक प्लूरलिस्ट थ्योरी आई है, ठीक है। देखिए power of sovereignty can never be absolute. अब यहाँ पर प्लूरलिस्ट थ्योरी क्या कह रही है कि भाई जो पावर है सोवरेनिटी की वो कभी एब्सोल्यूट नहीं हो सकती है, ठीक है। क्योंकि जब एब्सोल्यूट की आप बात कर देते हैं तो आप कहते हैं कि भाई एक जो मतलब स्टेट है बस वही है जो कि पावरफुल है, अदर जो एसोसिएशंस हैं या दूसरे इंस्टीट्यूशंस हैं। अब फॉर एग्जांपल देखिए जैसे ट्रेडिशंस हैं डिफरेंट सोसाइटी में एक different type types of tradition जो है वो फॉलो किए जाते हैं, कस्टम्स हैं, कल्चरल बिलीव्स हैं, तो ये सब जो है वो इतना इंपॉर्टेंट मतलब रोल प्ले करते हैं एक स्टेट के कोई भी पावर को एक्सरसाइज मतलब करने के, ठीक है ना। तो जैसे एक लॉ बना रहे हैं कोई, ठीक है, अब लॉ किसके लिए बना है, सोसाइटी के लिए तो लॉ बनाया जा रहा है। अब जब सोसाइटी के लिए लॉ बनाया जा रहा है तो यहाँ पर जो सोसाइटी है, जो लोग हैं सोसाइटी में, वो क्या कस्टम को फॉलो कर रहे हैं, किस रिलीजन को फॉलो कर रहे हैं, तो जब वो इतने ज़्यादा जो मतलब इंटीग्रेटेड पार्ट है उनका सोसाइटी का, लोगों का, तो आप ये नहीं कह सकते कि भाई कुछ ऐसा एब्स्ट्रैक्ट लॉ बना दें कि भाई उनके जो कस्टम और जो ट्रेडिशंस हैं उनके वो अगेंस्ट में हो वो लॉ, ऐसा नहीं हो सकता है। हमें जो भी स्टेट है वो इनके कस्टम और ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग ही है ना, इनके इनको कंसिडर करते हुए एक लॉ बनाया जाएगा, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि पावर ऑफ सोवरेनिटी जो है वो एब्सोल्यूट नहीं हो सकती है कभी, ठीक है। अब यहाँ पर आ, केसी सॉरी केसी शाह हैं, उनके व्यूज़ हम देख लेते हैं। ये मतलब आ, आ, जो प्लूरलिस्ट थ्योरी है उनके फेवर वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आर्ग्यू कर रहे हैं कि ये कि भाई जो सिंगल सोर्स ऑफ अथॉरिटी नहीं है, ठीक है। United no united system of laws, कोई भी मतलब एक सिस्टम नहीं है लॉज के लिए, no centralise organ of administration और no generalisation of political will. अब हम जैसे हमने रॉबर्ट डाल के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। अब रॉबर्ट डाल के यहाँ पर व्यूज़ देखते हैं, ये क्या कह रहे हैं कि डायलेमाज ऑफ प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी, ठीक है। तो मतलब इसमें प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी में डायलेमाज क्या है, ये कह रहे हैं कि देखिए दो ऑर्गेनाइजेशन है, आप उन्हें कभी ऐसे इक्वली ट्रीट नहीं कर सकते हैं। अब देखो प्लूरलिस्ट में क्या होता है कि भाई डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन एग्जिस्ट करती हैं अदर देन स्टेट। तो फॉर एग्जांपल हम कंसिडर करें कि भाई ये दो ऑर्गेनाइजेशन है, एक है ए और एक है बी, ठीक है। तो ये कह रहे हैं कि अब ऐसा नहीं है कि आप बोलो कि भाई प्लूरलिस्ट सोसाइटी है या प्लूरलिस्ट डेमोक्रेसी है तो इसमें ये जो दो ऑर्गेनाइजेशन है इनके पास भी इतनी पावर है, ठीक है। फॉर एग्जांपल फाइव एक क्वान्टिफाई अगर हम करें सिंपली, और यहाँ पर ही फाइव, वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है कि भाई ये भी इतना ही पावरफुल बंदा है और ये भी इतना ही पावरफुल ऑर्गेनाइजेशन है ना, सेम मतलब सेम जो है, तो ये ये कह रहे हैं, ठीक है, रॉबर्ट डाल, कि ऐसा नहीं है कि दो ऑर्गेनाइजेशन वो हैं वो हम इक्वली मतलब वो करें। कह रहे हैं टाइम के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई कभी ये वाली ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ज़्यादा पावरफुल हो सकती है, कभी ये, ठीक है। जैसे हम पॉलिटिक्स में ही देख लें इंडिया में भाई आ, एक टाइम पर जो है वो कांग्रेस जो है वो बहुत टाइम तक उनका आ, क्या बोलते हैं सिस्टम जो है रहा, रूल में रहे वो लोग, उनका रिजीम रहा, उनकी सरकार रही बहुत टाइम तक। उसके बाद काफ़ी स्ट्रगल के बाद जो है फिर बीजेपी आई है जो करंट गवर्नमेंट है। तो हम देख रहे हैं कि भाई टाइम का टाइम पीरियड की बात है, कभी कोई एक इंस्टीट्यूशन है जो कि पावरफुल है, कभी ये एक इंस्टीट्यूशन है दूसरा जो जो कि पावरफुल है, ठीक है। अब देखिए वही कहना है कि जो इनइक्वालिटीज़ जो आ रही हैं ये, तो इससे हमें अगर इनइक्वालिटीज़ का जो वो है कि भाई जो कभी ये पावरफुल है कभी ये पावरफुल है, ये तो हम बड़े जैसे हमने बीजेपी और कांग्रेस तो एक बड़े उसका एग्जांपल ले लिया, छोटे छोटे फैक्शंस भी हैं, छोटे छोटे इंस्टीट्यूशन, छोटे छोटे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनमें भी डिफ्रेंसिएशन हम देखते हैं कि भाई कोई ऑर्गेनाइजेशन छोटी, कोई वर्कर एसोसिएशन है कोई, ठीक है, और दूसरी एक वर्कर एसोसिएशन है, तो देख रहे हैं कि भाई उनमें भी डिफ्रेंसिएशन है, कभी एक ये ज़्यादा पावरफुल है, कभी दूसरी पावरफुल है। तो कह रहे हैं ये जो इनइक्वालिटीज़ हैं इसे हमें अगर रेक्टिफाई करना है, रिड्यूस करना है, तो हमें पावर का क्या है रीडिस्ट्रीब्यूशन करना पड़ेगा। रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे कि फॉर एग्जांपल एक एसोसिएशन है, ठीक है, तो उसमें वर्कर्स जो है वो जो भी आ, मतलब एम्प्लॉयज़ हैं जो काम कर रहे हैं, कह रहे हैं कि यहाँ पर वर्कर्स का पार्टिसिपेशन हमें इंक्रीज़ करना पड़ेगा मैनेजमेंट पे, जो ठीक है मैनेजमेंट जो है एक एसोसिएशन का, कह रहे हैं उसमें वर्कर का पार्टिसिपेशन होना चाहिए ताकि जो भी रूल्स या फिर नॉर्म्स जो एक ऑर्गेनाइजेशन फॉलो कर रही है वो वर्कर के अगेंस्ट में ना हो, ठीक है ना, वर्कर के फेवर में ही मतलब जो भी रूल्स हैं वो बनाए जाएं और उनकी क्या नीड है, उनके जो जो भी उनके जो वर्किंग कंडीशंस हैं, जो कि उन्हें इश्यूज़ हैं, वो सब चीज़ें वो रिजॉल्व करवा पाएँ, ठीक है, वर्कर अगर उसमें पार्टिसिपेशन मतलब उनका पार्टिसिपेशन अगर है उसमें तो ठीक है, एक ये चीज़ हो गई। अब हम इसमें अगर क्रिटिसिज्म की बात करें तो हम देख रहे हैं कि प्लूरलिस्ट थ्योरी ऑफ स्टेट जो है वो unsuitable to the developing nation. यहाँ पर क्रिटिसिज्म में अगर बात करें तो ये ये कह रहे हैं कि जो प्लूरलिस्ट थ्योरी है वो अनसूटेबल है डेवलपिंग नेशन के लिए, जो नेशन जो है वो डेवलपिंग स्टेज में है, वो कह रहे हैं इनके लिए प्लूरलिस्ट थ्योरी नहीं है, ठीक है। क्यों? अब देखिए ऐसा क्यों, क्योंकि देखो स्टेट जो है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करने वाली है ऐसे जो नेशंस हैं, जो डेवलपिंग नेशंस हैं, ठीक है। डेवलपिंग नेशंस में स्टेट जो है वो क्या करेगी, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। क्योंकि देखिए अब आप कह रहे हैं कि देखिए अगर प्लूरलिस्ट थ्योरी हम बनाते हैं तो दूसरे जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जो भी ऑर्गेनाइजेशन है अदर देन स्टेट, तो आपको क्या लगता है कि भाई अगर हम इन्हें अथॉरिटी दे दें या इन्हें लेजिटिमाइज़ कर दें तो आपको लगता है कि भाई जो इनइक्वालिटीज़ एग्जिस्ट कर रही हैं एक सोसाइटी सोसाइटी के अंदर, एक रिच पुअर के जो बीच का गैप है, या फिर जो vulnerable section of the society है, या वुमेन जो एक बहुत मतलब वर्नरेबल उसमें रहता है, ठीक है, पोजीशन में, तो आपको क्या लगता है अगर हम इन एसोसिएशंस को पावर मतलब दे दें तो इनकी जो पोजीशन है सोसाइटल लेवल पर वो क्या अच्छी हो पाएगी? ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा होता भी नहीं है। तो स्टेट जो है वो ये कहना है कि भाई स्टेट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ऐसे सोशल इकोनॉमिक कंडीशन जो हैं लोगों की, उन्हें ट्रांसफॉर्म करने के लिए, उन्हें इम्प्रूव करने के लिए जो स्टेट है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए जो प्लूरलिस्ट थ्योरी है वो क्या है, अनसूटेबल है डेवलपिंग नेशंस के लिए, ठीक है। अदर एसोसिएशन कह रहे हैं कि भाई वो might worsen the condition of these organisation, organise group, unorganised जो ग्रुप है वो इनकी जो कंडीशन है वो उसे और ख़राब भी कर सकता है जो दूसरे इंस्टीट्यूशन है, एसोसिएशन, ठीक है। अब यहाँ पर सी डब्ल्यू मिल के हमने जो जो एक्सपोनेंट मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था उनके व्यूज़ देख लेते हैं। वो ये कह रहे हैं कि argued how even in a developed democracy like America all groups are not equal, all groups are are not on equal footing, ठीक है, ये कह रहे हैं, ठीक है। जो दूसरे जो मतलब अमेरिका में अगर हम एग्जांपल देखें तो भाई डिफरेंट जो ग्रुप्स हैं वो क्या है, वो इक्वल फुटिंग पर नहीं है, ठीक है। कह रहे हैं कुछ ज़्यादा पावरफुल हैं और कुछ कम पावरफुल हैं। तो इसमें वही जो सी डब्ल्यू जो मिल के जो व्यूज़ हैं वो ये कह रहे हैं कि यहाँ पर सोशल डार्विनिज्म जो मतलब कॉन्सेप्ट है वो एक ये कह रहे हैं कि सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाली बात है कि भाई जो भी ग्रुप है, जो भी डिफरेंट एसोसिएशंस हैं, तो बस भाई अपने वो सर्वाइवल के लिए है कि भाई जो पावरफुल जैसे बन जाए तो बन जाए, ठीक है ना, अपने हिसाब से भाई वो सर्वाइव कर रहा है और अपने हिसाब से ही भाई वो लोगों के लिए काम करते करते आगे बढ़ रहे हैं। तो जो भाई बढ़ पा रहा है आगे तो बढ़ पा रहा है आगे, ठीक है, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट वाली बात हो रही है यहाँ पर। तो in such a system there would be no social justice. तो कह रहे हैं यहाँ पर अगर ऐसा सिस्टम होगा तो वहाँ पे सोशल जस्टिस नहीं होने वाला है। तो हमने देखिए प्लूरलिस्ट पर्सपेक्टिव यहाँ पर हमारा ख़त्म होता है। अब हम देखेंगे भाई पोस्ट कॉलोनियल जो थ्योरी है, ठीक है, तो पोस्ट कॉलोनियल स्टेट की जो थ्योरी है हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है गाइस। तो हम यहाँ पर ख़त्म करते हैं ये। तब तक कि आपको क्या करना है, इन वीडियोस को प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, ठीक है। Okay guys.